आप सभी को सादर नमस्ते। मेरा नाम यश मुदगल है और मित्रों आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। मित्रों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से एक उन सभी मित्रों के लिए खुशखबरी लेकर आया हूँ जो चाइना आना चाह रहे हैं या चाइना आने की प्लानिंग कर रहे हैं। तो मित्रों खुशखबरी ये है कि पिछले कुछ समय से जो लोग चाइना आ रहे हैं उन्हें क्वारंटीन होना पड़ता था। उन्हें अगर वाया हांगकांग आ रहे हैं तो क्वारंटीन होना पड़ता था, किसी भी अदर कंट्री से आ रहे हैं तो क्वारंटीन होना पड़ता था। उसके बाद फिर जब चाइना में आते थे, अगर आप वाया बीजिंग आए, वाया शंघाई आए तो पहले आपको कुछ दिन वहाँ पे क्वारंटीन होना था। फिर उसके बाद जब आप अपने शहर में पहुँचते थे तो आपको कुछ दिन वहाँ पे क्वारंटीन होना था। तो मित्रों खुशखबरी ये है कि आने वाली 8 जनवरी से, 8 जनवरी 2023 से चाइना ने क्वारंटीन की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है। तो मित्रों आप अब चाइना आ सकते हैं और बिना किसी क्वारंटीन के आप अपने स्थान पर कार्य कर सकते हैं। लेकिन चाइना आने के लिए अभी भी कुछ शर्तें हैं, कुछ अनिवार्यता है, तो वो मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ साझा करता हूँ। एक पहली अनिवार्यता क्या है कि एक आपको R T P C R test अभी भी आपको करवाना पड़ेगा। ये टेस्ट कितने घंटे का होना चाहिए, इसकी गाइडलाइन है कि 48 आवर्स, 48 घंटे का। 48 घंटे कब से? मान के चलिए आपकी 9 जनवरी की फ़्लाइट है तो आपका जिस समय आपका बोर्डिंग है, जिस समय आपकी फ़्लाइट है, बोर्डिंग से 48 घंटे पहले, बोर्डिंग से 48 घंटे पहले जिस समय की भी आपकी फ़्लाइट है उससे 48 घंटे पहले का ये आपका न्यूक्लिक एसिड टेस्ट जिसे बोलते हैं, R T P C R test, corona test, इसकी रिपोर्ट आपके पास होनी चाहिए। रिपोर्ट कैसी होनी चाहिए उसकी गाइडलाइन है जो मैं आपको नीचे वेबसाइट्स के माध्यम पे आप वो गाइडलाइन चेक कर सकते हैं। गाइडलाइन बशर्ते आपकी रिपोर्ट प्रिंटिंग रिपोर्ट होनी चाहिए ये, और किसी भी अस्पताल में किसी भी डॉक्टर के पास जाकर आप ये रिपोर्ट प्राप्त नहीं कर सकते। तो इसकी गाइडलाइंस है, उन गाइडलाइंस का पालन करते हुए आप कोरोना की रिपोर्ट, अपनी नेगेटिव रिपोर्ट अपने साथ रखें। उसके बाद यदि आपके पास ये कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट है, फिर आपका अगला स्टेप क्या होगा, आपका अगला कदम क्या होगा? अगला कदम होगा हमारे पास ग्रीन कोड रिसीव करना। ग्रीन कोड, जी हाँ दोस्तों, चाइना में एंट्री करने के लिए आपको अभी भी ग्रीन कोड की आवश्यकता है। ये ग्रीन कोड कैसे मिलेगा, इसकी भी गाइडलाइंस है, एक वेबसाइट्स है, वेबसाइट्स में आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको अवेलेबल करा दूंगा। आप वेबसाइट पे खुद जा सकते हैं, वेबसाइट पे जाके कुछ क्वायरीज हैं, उन क्वायरीज को आप फिल कर सकते हैं। साथ में आपको कुछ चीज़ें वहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन है, वो आपको वहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पे अटेस्ट करने होंगे। वो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होंगे, एक तो आपका वही 48 आवर्स वाला R T P C R test, उसके बाद आपकी एक पासपोर्ट, उसके बाद आपके पास चाइना में यदि कोई रेजिडेंशियल परमिट है वो परमिट, आपके पास यहाँ का ग्रीन कार्ड है तो ग्रीन कार्ड, वरना आपने जिस वीज़ा के लिए अप्लाई किया है वो वीज़ा आपको यहाँ के लिए चाहिएगा। जी हाँ दोस्तों, वीज़ा अभी भी चाहिएगा, बिना वीज़ा के आप अभी भी नहीं आ सकते। वीज़ा के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। <clears throat> और विशेष बात दोस्तों जो आपको ध्यान रखनी है, इस ग्रीन कोड के लिए आपको बोर्डिंग से छः घंटे पहले प्रयास करें, बोर्डिंग से छः घंटे पहले इसके लिए अप्लाई कर दे ताकि समय समय रहते आपको ये पास मिल जाए, आपको ये ग्रीन कोड मिल जाए। ग्रीन कोड के लिए आप साथ में भारत में तीन एम्बेसी हैं, दिल्ली, नई दिल्ली में एक एम्बेसी है जिसके कॉन्टैक्ट्स नंबर और जिसका मेल आईडी मैं आपको अवेल करा दूंगा। उसके साथ साथ एक कैलकाटा में है, कैलकाटा में जो है एम्बेसी आप वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जो उसके आसपास के लोग हैं, जैसे वेस्ट बंगाल के लोग जो हैं, उड़ीसा के, बिहार के, झारखंड के जो लोग हैं वो वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और एक एम्बेसी है Mumbai, आप वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इन सभी एम्बेसी की जो डिटेल्स हैं, जो उनके नंबर्स हैं, जो उनकी मेल आईडी है, वेबसाइट्स है, वो मैं आपको लिंक के माध्यम से डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। तो दोस्तों, यदि आप भी चाइना आने के इच्छुक थे या हैं, या आप यहाँ पर पहले कार्यरत थे, आपके पास यदि वीज़ा उपलब्ध है तो यदि आपको वीज़ा के लिए अप्लाई करना है तो आप वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। और 8 जनवरी के बाद निश्चिंत रूप से आप बिना किसी क्वारंटीन के चाइना में अपनी यात्रा कर सकते हैं। तो आशा है आपकी यात्रा शुभ होगी। चीन आए, भारत का प्रचार प्रसार करें। वसुधैव कुटुंबकम, वंदे मातरम। सभी को नमस्ते।
वंदे।